मदद करो, खोई मेरी मदद करो जब मीलदोर तक कोई ना हो तो आप क्या करोगे? ये सब इस सधारन से यात्रा के रूप में शिरू हुआ समुंदरी हवा तुम्हारी लंग्स में भर चुकी है पानी आपके शरील पर बड़िया लगता है रुको ये पानी कहां से आ रहा है और बोट कहां पर गई और वो पैसेंजर्स ये किसी तरह का मजाग है मुझे कोई हीडन कैमरा नहीं दिख रहे डारेक्टर, हलो बहानाने का समय हो गया कुछ भी नहीं हो रहा शान्त रहो, इसका मतलब है कि ये अंध है मैं अभी हान नहीं मान सकता चाहे में आइलेंड पर ही क्यों ना हूँ अकेला हूँ और पूरा भीगा हुआ उठो और चलो और अगर कोई मदद नहीं करता है तो तम रास्ता तो ढून ही सकते हो निशान आइलेंड की तरफ जा रहे है और अगर दूसरे नजरी से देखे तो ये अच्छा भी है ये बहुत सुन्दर है थोड़ा डरावना है जाहिर है पर फिर भी सुन्दर है अगर तुम ऐसा दिखाते हो कि तुम एक नॉर्मल वॉक कर रहे हो तो ये ठीक है बस यहां मच्छ नहीं होते किसी भी इंसान को यहां आए काफी समय हो गया वो कौन है खेर तुम अच्छे समयर कर रहे हो और दिख भी अच्छे रहे हो मुझे लगता है कि मैं तुम्हें रहने दूगी हम साथ में मज़े करेंगी खुब सूरत जगा को मैच करने के लिए तुम्हें कपड़े बदलने होंगे नहीं तुम मुझे शर्मिंदा कर रहे हो ये भी गलत है क्या तुम्हारे पास बिल्कुल भी टेस्ट नहीं है आइलेंड स्टाइल बहुत खास है ये वाला ये एकदम ठीक है ये तुम्हें इस आउट्फिट में चलते हुए बहुत अच्छे लग रहे हो वह बहुत जादर नहीं बोलती पर वह बहुत संदर है ये तुम्हारे लिए स्वादेश्ट मुझे अपने मैनर्स पर भी काम करने की ज़रूरत है एक डेसर्ट आलेंड पर रहने के लिए आपको कुछ स्किल्स आनी चाहिए अगर तुम्हारे पास खाना नहीं है तो सब कुछ खतम अच्छे बात ये है कि ये बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है बस ये बूम्रेंग को फैको आप केले का शिकार करने की तुम्हारी बारी है लेकिन करने से ज़्यादा कहना आसान है लगता है कि सबी लोग अपने हाथों में हतियार लेकर पैदा हुए थे आखिर ये एक बूम्रेंगी तो है इसे वापस आना चाहिए है ना और यहाँ कोई केला नहीं है घने जंगली जंगल में ढूणने के लिए बहुत कुछ है जैसे स्वादिश्ट स्वास्ट स्नैक्स बस उने ढूंडो और पकड़ो उस नट को देखो तुम्हारी बारी है लेकिन पेड़ों नहीं देना चाहते तुम इस पर बेना किसी उपकरन के कैसे चड़ सकते हो ओ तुम शेहरी लोग बात करना और कपड़े पहनना सिर्फ यही चीज़ है जो तुम जानते हो सबसे असान काम भी नहीं कर सकते देखो और सीखो एक नारियल असनी वाला असनी और बहुत मजबूर ठीक है गूगल हम एक नारियल कैसे चीले काज मैं योट्यूब पे इससे कैसे करते हैं यह देख पाता हलाकि कोई भी योट्यूब वीडियो इस खुबसूरत एक्सपर्ट का मुकाब्ला नहीं कर सकती हें इसे देखो मर्ण खाओ वाह ये एक ड्रीम गर्ल है ये एक रोयाल रॉब की हचदार है उसे ट्राइ करो इसे ब्रा कहते हैं एक ब्रा वाह ये एक कमफर्टेवल ड्रा है ये बहुत खुबसूरत है जब आप इसे अच्छे से जानते हैं तो डिजर्ट आजन जीवन भी इतना बुरा नहीं होता लेकिन एक चीज बरदाश नहीं की जा सकती नंगे पैर चलने से आपके पैर कर जाते हैं गाओ के साथ शिकार करना सच में मज़ेदार नहीं है ये एक अच्छे बात है कि इस शहरी निवासी के पास कुछ अराम दायक चीज थी और वो अपने साथ कुछ लेकर आया शान्ध हो जाओ बस मुझबर भरोसर रखो टेप इतनी मस्बूत नहीं है लेकिन ये काम आएगी और थोड़े देर के लिए पैरों की सरक्षा भी करेगी वाह क्या मैं इसे खा सकती हूँ नहीं ये खाना नहीं है बहतर होगा तुम एक सैर पर चलो अब तुमें कोई भी चीज चोट नहीं पहुचाएगी अब तुम चीटा का भी शिकार कर सकती हो नैच्रिनल डाइट्स में सिर्प्राइजिंग अमाउंट की वेरियेशन पाए जाती है आज रात उधारिन के लिए हमारे पास मचली है अगर हम इन पकड़ भी पाए तो ये एक और जरूरी और सिंपल स्किल है पर ध्यान रहे इसे ढूंड़ो फिर हम ला करो कोशिश करो ये बहुत आसान लगता है लेकिन इसके लिए कुछ ट्रिक्स है नहीं तुम्हें ये पसंद नहीं आएगा ये मेरा पैर है क्या हुआ है तुम्हें मुझे सब कुछ अपने आप ही करना होगा ये मुश्किल नहीं है इसे ढूंड़ो, हमला करो और बाहर निकालो हमें इसे जल्दे पकाने की जरूरत है ताजे, फायर रॉस्टिड, मचली, यम्! इसके लावा हमारे पास अभी तक बॉन फायर नहीं है वो आख शुरू करने के लिए बहुत मिश्कर से कोशिश कर रहे है तेजी से रफ करो, जब तक स्पाक्स बहर ना आए लेकिन इसमें कितना समय लगेगा मेरे हाथ ठक रहे है फिकर क्यों करना जब आपके पास मैचेस हो? क्या तुम्हें जादूगर हो? क्या ये जादू है? नहीं, ये कुछ हद तक modern technology है मैं जानना चाहता हूँ कि क्या उसे शहर पसंद आएगा? क्या आपको पता है कि अगर आप कान के उपर सीशल रखते हैं तो आप समुंदर की आवाद सुन सकते हैं इस ते जादा अच्छा और कुछ भी नहीं है और मन की थोड़ी शानती हमारे आईलेंड निवासी को चूट नहीं पहुचा सकती एक सीशल को फ्लेक्सिबल वांड में जोड़ें अपने नई हेड़फोन्स को ट्राइ करें वो मज़ेदार है उसे ये पक्का ही पसंद आएगा इसके साथ पांकल मत बनो ये सिर्फ सुनने के लिए है देखो उनमें से म्यूजिक बचता है ये एक तरह का मोनो टोनस है पर बढ़िया अवास बहुत आराम दायक है लेकिन उसे खत्रे की गंटी हमेशा सुनाई दे जाती है इससे अच्छा है कि अपने हाथों को देखो दुख की बात है शहरी स्लिकर वाइल आइलेंड जीवन के लिए नहीं है वो क्या है? एक मोटर बोट है मेरा नया दोस्ट फटा फट भाग गया मैं यहाँ हूँ, मदद करो ये एक ना भूने वाले अडवेंचर है पर मुझे यहाँ से बहर जाने की ज़रुवत है अराम, मैं यह आया बाइ बाइ आइलेंड फिर मिलते हैं अंसनेटरी परिस्तितियां, मच्छर और टेज गुडबाइ मेरे नई दोस्ट अलग होना असान नहीं है तुम हमेशन मेरे दिल में रहोगी यह क्रेजी एडवंचर था है ना, आप एक डिजर्टेड आइलेंड में क्या लाएंगे आप हमारे चैनल पर और भी इंट्रेस्टिंग चीज़े देख सकते हैं अगर आपको मज़ा आया तो इस वीडियो को लाइक करना न भोलें और अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको लाएंगे